हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत और आज के इस वीडियो में हम NIFTY, BANK NIFTY और FINNIFTY का WEEKLY ANALYSIS करके बताएंगे कि नेक्स्ट वीक ओवरऑल मार्केट का मूड और सेंटीमेंट कैसा रहेगा और मूड और सेंटीमेंट को देखते हुए क्या ट्रेडिंग सेटअप और ट्रेडिंग स्ट्रेटजी तैयार करना। सबसे पहले यहाँ पे अगर हम NIFTY के डेली चार्ट को देखें तो वीकली बेसिस पे अभी तक का सबसे स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन करा है NIFTY. अगर हम 2024 की बात करें तो देख सकते हैं 2024 का नंबर आपको यहाँ पे है। यहाँ पे दो ग्रीन कैंडल देखने को मिला है, लेकिन जितना स्ट्रेंथ इस ग्रीन कैंडल में उतना स्ट्रेंथ इन दोनों ग्रीन कैंडल में भी नहीं है। लेकिन अब कहानी में एक ट्विस्ट आ गया। ये जो ग्रीन कैंडल है, ये ग्रीन कैंडल दिखा रहा है कि मार्केट यहाँ पे आपका ओवरबॉट हो गया। अब ये मार्केट को हम ओवरबॉट क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जो भी इंडिकेटर ओवरबॉट और ओवरसोल्ड को इंडिकेट करता है उस इंडिकेटर की माने, सिर्फ एक नहीं मल्टीपल इंडिकेटर्स की बात कर रहा हूं, तो वो सब यही दिखा रहा है कि मार्केट आपका ओवरबॉट कंडीशन में आ गया। पहला पॉइंट। दूसरा point, FII index long position, जिसके ऊपर आगे हम बात भी करेंगे, वो आपका 83% करीब आ गया, जो कि बहुत ही ज़्यादा हाई है और ये दिखा रहा है कि एफआईआई की तरफ से बहुत जल्द प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है। तीसरा, बजट का भी टाइम नज़दीक आ रहा है और बजट से पहले लोग मार्केट से हल्का होना चाहेंगे क्योंकि वहां पे एक अनसर्टेनिटी जनरेट होगा। तो ये तीन फैक्टर है जो कि दिखा रहा है कि मार्केट में आने वाले टाइम में एक करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है। अब इस करेक्शन से हमें घबराना नहीं है, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग गिरावट नहीं होगा, छोटा सा करेक्शन जो कि मार्केट के आगे मूव के लिए हेल्दी होगा। अदरवाइज मार्केट यहाँ से मूव करता चला गया तो एक बार मेजर गिरावट आ सकता है। तो बड़े गिरावट को रोकने के लिए ये छोटा-छोटा करेक्शन जरूरी है। तो अब ये करेक्शन के कारण से NIFTY में क्या डाउन ट्रेंड पूरे हफ्ते कंटिन्यू रहेगा या फिर कुछ दिन तक चलेगा या फिर ये सब कुछ कोई काम नहीं करेगा, NIFTY में अप ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा, तो क्या कुछ रहेगा वो हम डिटेल से एनालिसिस करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ डेटा के ऊपर बात करना चाहेंगे। वहीं अगर हम डेटा के ऊपर बात करें तो सबसे पहला डेटा है आपका इंडिया विक्स का। इंडिया विक्स आपका 13.20 से इंक्रीज होकर 13.80 करीब आ गया, यानी ये 14 करीब आ गया, जो कि इसका नॉर्मल रेंज है। तो विक्स का ऊपर साइड की तरफ जाना एक ठीक ठाक इंडिकेशन दे रहा मार्केट के ओवरऑल स्ट्रेंथ के लिए। एफआई की तरफ से अगर हम बात करें तो 4622 करोड़ का बाइंग हुआ है, लेकिन ध्यान देना है कि फ्राइडे को एफआई लगभग 25 करोड़ का बिकवाली भी किया है। बिकवाली नहीं बोल सकते, एफआई का धीरे धीरे प्रॉफिट बुकिंग मोड में जा रहे हैं, इस बात को ध्यान देना होगा। और नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन एफआई को क्लोजली ट्रैक करना होगा। डीआई का बाइंग मोड जारी है और आगे भी बाइंग मोड कंटिन्यू रहने वाला है। और लास्ट वीक 7,146 करोड़ का, सॉरी 86 करोड़ का मेजर बाइंग देखने को मिला है। अब एफआई इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन, जिसके बारे में हमने हल्का सा जिक्र भी करा था, ये देख सकते हैं सीधे 57% से बढ़ के आपका 83% के करीब आ गया है।
ये आपका हाई नहीं, बहुत ही ज़्यादा हाई है। अब ये हमें क्या इंडिकेट कर रहा है? ये इंडिकेट कर रहा है कि एफआई की तरफ से बहुत जल्द यानी अगले हफ्ते प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है। इसलिए एफआई इंडेक्स लॉन्ग पोजीशंस पे आपको क्लोजली नजर बना के रखने की जरूरत होगी। NIFTY की ओवरऑल बात करें तो 628 पॉइंट का अपसाइड मूव, BANK NIFTY एक हज़ार बासठ पॉइंट का अपसाइड मूव और FINNIFTY आपका पाँच सौ सत्तासी पॉइंट का अपसाइड मूव। इन तीनों ने जबरदस्त अपसाइड मूव दिया है। लेकिन हमें देखना क्या है, क्या नेक्स्ट वीक भी सेम तरह का अपसाइड मूव जारी रहेगा या नहीं रहेगा, इसको लेके एक क्वेश्चन मार्क है। तो चलिए इसी चीज को हम एनालिसिस करके फाइंड करते हैं। लेकिन अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव कंटेंट और एनालिसिस आप तक रेगुलरली पहुंचते रहेंगे। तो NIFTY के डेली चार्ट पे आने से पहले हम यूएस डाउ जोन्स के वीकली चार्ट को भी देखना चाहेंगे। डाउ जोन्स के अगर आप वीकली चार्ट को देखो तो यहाँ पे एक रिकवरी हमें देखने को मिला था और यहाँ पे भी ये रेड कैंडल और ऊपर में लॉन्ग टेल, ये क्या दिखा रहा है कि मार्केट में एक प्रॉफिट बुकिंग आया है। तो प्रॉफिट बुकिंग का जो सिलसिला है सिर्फ हमारे मार्केट में ही नहीं, यूएस मार्केट में भी देखने को मिल रहा है। तो अगर यूएस मार्केट में भी अगले हफ्ते गिरावट आता है तो ये निगेटिव प्रेशर हमारे इंडियन मार्केट पे भी फील होता हुआ दिखेगा। तो अगले हफ्ते आपको यूएस मार्केट को भी क्लोजली ट्रैक करना होगा। तो चलिए अब हम सीधे चलते हैं NIFTY के वीकली चार्ट पे। अब इस हफ्ते NIFTY ने multiple times fresh all time high level बनाया और जो last fresh all time high level बना है वो बना आपका 24,174 का। आपका 5 ट्रेडिंग सेशंस होता है। 5 ट्रेडिंग सेशंस में सिर्फ मंडे को छोड़ दीजिए, बाकी इसने Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday सारा दिन fresh all time high level का फॉर्मेशन किया है, वो भी आपका बैक टू बैक। और ये बायर्स के स्ट्रेंथ को डिनोट करा और इसी कारण से NIFTY आपका ओवरबॉट जोन में पहुंच गया है और अब यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है। तो प्रॉफिट बुकिंग आता है तो हमें करना क्या है, अगले हफ्ते क्या स्ट्रेटजी हमें तैयार करना है। उससे पहले एक और चीज बताना चाहूंगा कि ऑल टाइम हाई लेवल तो बनाया, लेकिन लास्ट दो ट्रेडिंग सेशन से 24,000 के ऊपर क्लोजिंग दे रहा है और ये भी ओवरऑल स्ट्रेंथ को डिनोट करता है। तो वीकली बेसिस पे अगर NIFTY 23,800 के लेवल को ब्रेक करके नीचे जाता है तभी यहाँ पे हमें निगेटिव इंडिकेशन मिलेंगे, अदरवाइज कोई खास निगेटिव इंडिकेशन नहीं मिलने वाला है। बस on a weekly basis next week हमें 23,800 के नीचे क्लोजिंग नहीं चाहिए और इसके नीचे क्लोजिंग नहीं दिया तो मार्केट में जो भी रिकवरी आता है उस रिकवरी में आप बाय साइड की तरफ ट्रेड लेना पार्टिसिपेट कर सकते हैं। या फिर अगर मार्केट में कंफ्यूजन हो रहा है, क्लैरिटी नहीं मिल रहा है, तो सिंपली आप ट्रेड को अवॉइड कर दीजिए। एक हफ्ता ट्रेड नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। लॉस करने से बेहतर है कि हम ट्रेड ना करें।
अब अपसाइड की अगर हम बात करें तो इसने अगर 24,000 के लेवल को नहीं तोड़ा या फिर किसी एक दिन तोड़ दिया, अगले दिन वापस से रीगेन कर लिया, तो इसका जो अपसाइड मूव है वो आपका कंटिन्यू रहेगा और इसमें फिर से back to back all time high level का फॉर्मेशन बनता रहेगा। तो अगर आपको बाई साइड की तरफ ट्रेड लेना है तो 24,000 का लेवल काफी क्रूशियल है, इसके ऊपर है तो सेफली आप बाई साइड की तरफ ट्रेड ले सकते हैं। ट्रिकी रहेगा इस 200 पॉइंट के रेंज में, इस 200 पॉइंट के रेंज में मार्केट में ट्रेड करना डिफिकल्ट होगा, इसलिए यहाँ पे सोच समझ के आपको काम करने की जरूरत है। तो चलिए अब हम चलते हैं BANK NIFTY के ऊपर, क्योंकि NIFTY में सब कुछ क्लियरिटी के साथ समझ में आ गया है। BANK NIFTY की अगर हम वीकली चार्ट को देखें तो यहाँ पे कहानी थोड़ा सा अलग है। यहाँ पे आपको long tail at the top दिख रहा है और ये क्या दिखा रहा है, ये दिखा रहा है कि मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग तो आया ही आया है, इसके साथ साथ सेलर्स भी मार्केट में हमें एक्टिव दिखे हैं। अब इसके बारे में हमने डेली वाले वीडियो में ऑलरेडी जिक्र किया था। मैंने आपको थर्सडे को एक इंडिकेशन दे दिया था कि मार्केट में आपका एक स्पिनिंग टॉप कैंडल का फॉर्मेशन करा है और ये कैंडल मार्केट की कमजोरी और मार्केट में टॉप फॉर्मेशन का हिंट दे रहा है। और उसके बाद ही फ्राइडे को मार्केट में ठीक ठाक सा गिरावट देखने को मिला। इसलिए अगर आप हमारा डेली एनालिसिस वाला वीडियो नहीं देखते हैं तो इसको भी देखिए, और पहली बार है तो सब्सक्राइब करना ना भूले। मैं फिर से एक बार रिपीट कर देता हूं। तो अब यहां पे हमें क्या करना है, और अगर आप BANK NIFTY पे गौर करेंगे तो 52,500 का एक क्रूशियल सपोर्ट लेवल को भी ब्रेक करके नीचे आया है और क्लोजिंग दिया 52,300 करीब। अब वीकली बेसिस पे अगर ये 52,000 के लेवल को तोड़ा तो इसमें और गिरावट आएगा और मिनिमम ये आपका 51,500 से लेके 51,000 के लेवल के करीब आ सकता है, यानी इसमें मिनिमम 500 से 1000 पॉइंट का फ्रेश गिरावट आ सकता है अगर ये 52,000 के साइकोलॉजिकल लेवल को तोड़ा तो। ये चीज़ ध्यान रखना है और ये चीज़ वीकली बेसिस पे ज़्यादा काम करेगा। अपसाइड मूव के बारे में अगर ये आपका 52,500 के लेवल को रीगेन कर लिया और किसी भी दिन क्लोजिंग इसके ऊपर दे दिया तो फिर से bank Nifty all time high level बनाने के बारे में सोचेगा। जब तक 52,500 के ऊपर क्लोजिंग नहीं मिलता है हमें अपसाइड मूव के लिए नहीं जाना या फिर ऑल टाइम हाई लेवल के बारे में बात नहीं करना है। तो BANK NIFTY में सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या होगा क्लियरिटी के साथ समझ में आ गया, और कब क्या काम करना वो भी मैंने आपको बता ही दिया। चलते हैं FINNIFTY. अब यहां भी कहानी आपका BANK NIFTY से मिलता जुलता है, क्योंकि यहां भी प्रॉफिट बुकिंग और इसके साथ साथ सेलर्स का प्रेजेंस भी हमें दिखा। अब दोनों में एक चीज कॉमन है कि सेलर्स में स्ट्रेंथ नहीं आया, इसलिए अभी गिरावट उतना ज्यादा नहीं आएगा, और अगर सेलर्स में स्ट्रेंथ आ गया तो गिरावट हमें और ज्यादा देखने को मिल सकता है। इस बात पे नजर बना के रखना है। और इसने भी एक क्रूशियल सपोर्ट लेवल, ये जो है आपका 23,500, इसको तोड़ा है और यहाँ से लगभग आपका 80 पॉइंट नीचे 23,420 के लेवल पे क्लोजिंग दिया है। अब लेवल है आपका 420, तो इस लेवल पे हम वैसे भी भरोसा नहीं कर सकते, 420 के लेवल पे ये पहुंच चुका है, तो यहाँ पे आपको ये धोखा दे सकता है, इसलिए सोच समझ के काम करना है। अब यहाँ पे सपोर्ट की अगर हम बात करें तो वीकली बेसिस पे अगर FINNIFTY 23,300 के लेवल को ब्रेक करके नीचे जाता है तो कमजोरी और गहराएगा और मिनिमम 300 पॉइंट का गिरावट आएगा और ये 23,000 के लेवल पे देखने को मिल सकता है। क्लियर है कि और गिरावट कब आएगा। अब स्ट्रेंथ कब आएगा, तो स्ट्रेंथ के लिए सिंपल सा ये जो लेवल है आपका 23,500, इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलता है और डेली चार्ट पे इसके ऊपर क्लोजिंग दे देता है, तो फिर से अपसाइड मूव कंटिन्यू रहेगा और फिर से आप fresh all time high level के बारे में बात कर सकते हैं। तो तेईस पाँच सौ के ऊपर ही फ्रेश बाइंग कर सकते हैं जो लोग सेफ जाना चाहते हैं, और तेईस तीन सौ के नीचे बिकवाली का मौका भरपूर मिलेगा आपको। तो ओवरऑल FINNIFTY में भी अगले हफ्ते क्या स्ट्रेटजी बनाना है क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। तो चलिए that's all, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।